सेक्डों किलोमेटर पैधल चल रहे प्रवासी मजदूरों का सबर का बान तूट गया और गुसाए प्रवासी मजदूरों ने मत्रा के फरहत हाना शेत्र अंतरगत दिल्ली आगरा हाइवे पर जाम लगा दिया मजदूरों का आरोप है कि प्रशासन के द्वारा खाने पिने का इंतजाम नहीं है और ना ही हमें घर भिजवाने के लिए कोई व्यवस्था की गई है हम लोग कई दिनों से लगातार पैदल चल रही है लोग डाउन थ्री देश में लागू होने की बात लगातार दिल्ली से म मजदूरों का पलायन चारी है हजारों की संख्या में प्रवासी मजदूर अपने गंतव्वे के लिए निकल पड़े है कोई पैदर निकल रहा है तो कोई साइकल से अपने गंतव्वे की दूरी नाप रहा है फरहत आना शेतर अंतरगत रैपूरा जाट के समीब दिल्ली आ पर पहुंची पूलिस ने कड़ी मशकत के बाद जाम को खुलवाया और लोगों को उनके गंतव्वे तक वाहनों में बैठा कर रवाना किया परदर्शन कारी गुलजार आनाम की महीला से जब बात की गई तो महीला ने बताया कि हम लोग लगातार पैधर चल रहे हैं कई व हम लोगों को हमारे घरों तक छुड़वाया जाए चोटे चोटे बच्चे हैं सामान है उन्हें हम लेकर हम कैसे पैदल चलेगे खाने के लिए पैसे नहीं है और हम लोग लगातार दिली से पैदल चल रहे हैं मतुरा से समाधाता जाहिद सेयर के रिपॉर्ट क्या नाम है हुआ है कर देखाना कि अध्यार है और प्रदासन किया था किसके लिए किया था हम लोग को आपनी भीहार पहुच्च जाएं जब करके खाना मिलता नहीं बूखांए दो तीन से खाया भी यहां और भी नहीं अब में हैं नहीं कुल दृवर से करें। अब को यहां से किसके दौरा बेज जा रहा है? बस होगा तो बस में चला जाएंगे, ट्रक होगा तो ट्रक में चला जाएंगे, कभी ब्यार पोहच ना है हम लोग को करें। थैन्यवाद।